बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शेयर कर रहे हैं लाहौरी पाए की रेसिपी। लाहौरी पाए बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। हमने पाए जो है वन एंड हाफ़ लिया है। इसको प्लेस करेंगे इंस्टेंट पॉट में। इंस्टेंट पॉट में बनाने जा रहे हैं आज। धनिया पाउडर वन टीस्पून इसमें डालेंगे। नमक वन टीस्पून, बे लीफ एक अदद, दालचीनी का टुकड़ा एक अदद, बादियान का फूल, लौंग चार से पाँच अदद और एक अदद प्याज दरमियाने साइज़ की, एक अदद टमाटर, छः से सात अदद मिर्चें। इसको डालने के बाद हम पानी इतना डालेंगे कि ये पूरा डूब जाए। अब इंस्टेंट पॉट का कवर कर देंगे इसको, ठीक है। अब इंस्टेंट पॉट में हम 40 मिनट्स का टाइमर लगा रहे हैं। प्रेशर मोड पे लेकर आ जाएंगे अपने पॉट को और ऑन करेंगे 40 मिनट्स में। हमारे पाए बिल्कुल टेंडर हो जाएंगे, गल कर तैयार हो जाएंगे 40 मिनट्स में। अब मैं इसे ऑन कर रही हूँ। 40 मिनट्स के बाद आपसे मिलते हैं। इन द मीन टाइम मैं इसकी ग्रेवी तैयार कर रही हूँ। इसी 40 मिनट्स के अंदर पूरे पाए तैयार हो जाएंगे हमारे। हाफ़ कप मैंने ऑयल लिया है एक पतीले में, ठीक है। एक देगची में ऑयल लीजिए हाफ़ कप। फिर इसके बाद डालिए काल बड़ी इलायची एक अदद, चार से पाँच अदद लौंग, दालचीनी का एक टुकड़ा, दैट्स इट. इसके बाद मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट वन टेबल स्पून और हरी मिर्च का पेस्ट वन टेबल स्पून ऐड किया है इसमें, राइट। जब हमारा मस, गरम मसाला क्रैक होने लगे, जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालकर इसको भूनें। तीन से चार मिनट भूनेंगे। One and half table spoon लाल मिर्चें, वन एंड हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन वन टी टेबल स्पून जो है कश्मीरी लाल मिर्चें, सौंफ का पाउडर हाफ़ टी स्पून, गरम मसाला हाफ़ टी स्पून और हल्दी हाफ़ टी स्पून, बादियान के दो पत्ते, ठीक है, बे लीफ के दो पत्ते इसमें ऐड किया है। अब इस मसाले को इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे हाफ कप, ताकि मसाला हमारा जलने ना पाए। होता यह है गर्म ऑयल में जब हम मसाला डालते हैं तो मसाला जलने लगता है, तो मसाले की अच्छी से भुनाई हो जाएगी पानी डालने से और मसाला जलेगा भी नहीं। इसको मसाला चमचा चलाएं दो से चार मिनट। फिर इसके बाद हम हाफ़ कप योगर्ट डालेंगे। दही जो है हाफ़ कप हम ऐड कर रहे हैं। दही को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है, रूम टेम्परेचर में लेकर आ गया। दही जब डालें तो बेहतर है ये आप आ, फ्लेम जो है मीडियम कर लें। दही डालने के बाद हमने पाँच मिनट मीडियम फ्लेम और हाई फ्लेम में आ, चार मिनट हाई फ्लेम में किया। एक अदद अनियन को मैंने ब्राउन किया और उसका पीस बना दिया। एक कप बनेगा ये पूरा फुल कप। इसको ऐड करेंगे और इससे इसे थोड़ी देर के लिए भुनेंगे। इससे ये होता है ग्रेवी हमारी थिक बनती है।
इसको भूनने के बाद अच्छी तरह से पानी सुखा लें इसका, दही का भी पानी और अनियन का भी पानी सूख जाएगा। मसाला इस तरह दानेदार हो जाए। फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं, हमारे पाए बिल्कुल टेंडर हो चुके हैं। वैसे thirty minute, thirty five minutes का मैं टाइमर लगाना चाहिए। ये बिल्कुल अच्छी तरह से टेंडर हो चुके हैं। अब इसको हम मसाले में डालेंगे, ठीक है। वो जो मसाला हमने भुना, पाए की भुनाई करेंगे। पाए की भुनाई बहुत ज़रूरी होती है। आप सारे पाए निकाल दें ग्रेवी से और यखनी उसी में रहने दें। आप इसको सात से आठ मिनट तक फुल फ्लेम में अच्छी तरह से भुनें ताकि सारे मसालों का फ्लेवर जो है पाए में आ जाए। भुनाई बहुत ज़रूरी होती है, वरना पाए कच्चे लगते हैं खाने में। इसको बहुत अच्छी तरह से भुनें। सात से आठ मिनट लगे हैं मेरे इसको भूनने में, ठीक है। फुल फ्लेम रखें और इसको मुसलसल चमचा चलाएं। इतना चलाएं कि ऑयल ऊपर आ जाए, सही है। मसाला अच्छी तरह से यकजान हो जाए सारे पाए में। पाए का कच्चापन इससे ख़त्म हो जाता है। पाए ऑलरेडी गले में हमारे। और मैंने आधा किलो गोश्त जो है बॉईल करके रखा था, उसमें ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। गोश्त से ये लगता है कि पाए में एक अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। अगर स्किप करना चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसमें ऐड कर दें और मुसलसल चमचा चलाएँ। देखिए पाए को भूनते हुए आठ से दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे पाया सूप डाल देंगे। पाए को गलाने के वक्त जो सूप था वो सारी सारा सूप इसके अंदर डाल देंगे, जिसमें टमाटर भी ऐड थे, प्याज भी ऐड थी और गरम मसाला भी और हरी मिर्च भी। सही है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद सारा पाया सूप इसमें ऐड करने के बाद इसको फुल फ्लेम में जोश देंगे और चमचा चलाते रहेंगे। पाँच मिनट जोश देने के बाद फिर इसको दस मिनट स्लो आंच पे पकाएंगे ताकि ये कड़ा हो जाए, ठीक है। सारा फ्लेवर पाए में आ जाए मसाले का और मसाला जो है ये ग्रेवी जो है हमारी थिक हो जाए। थिक जितना करना चाहते हैं आप आ, वो आप पे डिपेंड करता है। अगर ज़्यादा थिक चाहिए तो आप फ्लेम फ्लो फुल करके इसको लकड़ी के चमचे की मदद से हल्का हल्का चलाते रहना ताकि आपके पाए टूटे ना। सही, मुझे इतनी ग्रेवी चाहिए थी, मेरे पाए बिल्कुल तैयार हैं। तकरीबन फोर्टी मिनट्स पाए को गलाने में लगे हैं और फोर्टी फाइव मिनट्स इसको जोश देने। पाए बिल्कुल तैयार हैं। इसको गरम गरम नान के साथ सर्व कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो subscribe किए बगैर नहीं जाइएगा। like कीजिए, subscribe कीजिए, शेयर कीजिए। पाए के साथ इसकी गार्निशिंग तैयार कर लीजिए, जिसमें हरा धनिया, हरी मिर्चें अदरक के जुलियन कट के पीसेस, पुदीना, ये तमाम चीज़ें आप काट लें। गरम गरम चपाती के साथ पेश कीजिए। Lahori Paya बिल्कुल तैयार है। इसे बनाइए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट्स बताइए। सर्दियों की स्पेशल रेसिपी है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। यकीन जानिए इतने मज़े के बने थे और दूसरे दिन तो इसका फ्लेवर डबल हो गया था। तो बनाइए, आप रात में बना कर रख दीजिए, सुबह सर्व कीजिए। अगर दावतों में बना रहे हैं तो दावत एक रात पहले ही तैयारी कर लीजिए, तैयार हो जाएंगे रात में, सुबह सर्व कर दीजिए। बेहतरीन पाए तैयार हैं। बहुत ही जल्द मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। उस वक्त के अल्लाह हाफ़िज़। मज़ेदार से पाए, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपने बनाए हैं तो आपकी रेसिपी कैसी रही।